सपने में बतासे खाना कैसा होता है? सपने में बतासों का देवताओं को भोग लगाना कैसा होता है? अगर आप सपने में बतासों का भोग भगवान को लगा रहे हैं तो ये शुभ होता है या अशुभ होता है, आज के वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे। तो इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट के माध्यम से पूछ भी सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द आपके सवालों का जवाब दिया जा सके। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, स्वप्न विज्ञान के अनुसार हर सपना हमारे जीवन से जुड़ा होता है और सपने ही हमें भविष्य की जानकारी देते हैं कि आने वाले समय में हमारे भविष्य में कौन सी घटना घट सकती है और ये घटना अच्छी होगी या ख़राब होगी, ये संकेतों के माध्यम से हमको पहले ही जानकारी दे देते हैं। अगर आप इन संकेतों को समझ लेते हैं तो निश्चित ही आने वाली घटनाओं के अनुसार अपनी योजनाएँ भी आप बना सकते हैं। अब बात कर लेते हैं स्वप्न विज्ञान के अनुसार बतासे खाना कैसा होता है। अगर आप सपने में बतासे खाते हुए अपने आप को देखते हैं या सपने में आप कोई मीठी वस्तु अपने आप को खाते हुए देखते हैं, जैसे कि मिठाई हो गई है या आपका गुड़ हो गया है या आपका बर्फ़ी इत्यादि जैसी मिठाइयाँ हो गई हैं, अगर आप सपने में अपने आप को खाते हुए देखते हैं तो ये बेहद ही शुभ सपना होता है। स्वप्न विज्ञान के अनुसार ये सपना आपके जीवन में आने वाली खुशहाली का संकेत देता है। अक्सर आपने देखा होगा कि बतासे हमारे गांव में आज भी जो है कोई समारोह होता है, कोई मांगलिक कार्य होता है, तब बतासे ही बांटे जाते हैं। और अगर आप सपने में देखते हैं कि आप बतासे खा रहे हैं तो इसका मतलब होता है कि निश्चित ही आने वाले समय में आपके जीवन में कुछ बड़ा सकारात्मक होने वाला है, जिसकी वजह से आपके जीवन में बेहद ही बढ़िया खुशहाली आएगी और निश्चित ही आपके जीवन में जो है अभी के टाइम पर अगर दरिद्रता निवास करती है तो निश्चित ही आने वाले समय में आपके ऊपर भगवान की कृपा बरसेगी, जिससे आपकी समस्याएं कुछ हद तक दूर हो सकती हैं। वहीं अगर बात करें, स्त्रियां अगर ये सपना देखती हैं जिसमें बतासे का सेवन कर रही हैं, खा रही हैं, तो इसका मतलब होता है कि आने वाले समय में उनके जीवन में कुछ अच्छा हो सकता है। पति इत्यादि से आपको कोई गिफ्ट मिल सकता है या आपको कोई अच्छी खबर प्राप्त हो सकती है या आपको कोई उपहार स्वरूप कुछ प्राप्त हो सकता है। इसके अलावा अगर आप अविवाहित हैं तो निश्चित ही आने वाले समय में आपका विवाह इत्यादि संपन्न हो सकता है। वहीं अगर बात करी जाए, अगर आप सपने में भगवान को बतासों का भोग लगाते हुए अपने आप को देखते हैं तो ये भी सपना अच्छा ही माना जाता है। स्वप्न विज्ञान के अनुसार अगर कोई व्यक्ति सपने में भगवान को भोग लगाता हुआ अपने आप को देखता है तो इसका मतलब होता है कि आने वाले समय में भगवान की कृपा उस पर बरसने वाली है और निश्चित ही अभी के टाइम पर अगर आप किसी समस्या से जूझ रहे हैं जिसका समाधान आप ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं और किसी कारणवश आपको समाधान प्राप्त नहीं हो पा रहा है तो निश्चित ही आने वाले समय में आपको यह समाधान प्राप्त हो सकता है।